नमस्कार दोस्तों, Arti ki Rasoi में आप लोग को स्वागत है। तो आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी जितिया, क्योंकि आज है जितिया। जितिया बिहार के यूपी वालों, यूपी के महिलाओं के लिए बहुत ही खास पर्व है, क्योंकि ये बच्चों के लिए किया जाता है और ये बिल्कुल ही चौबीस घंटे का निर्जला व्रत किया जाता है। तो व्रत करने से पहले नहाए खाए के दिन बहुत सारे पकवान बनते हैं, बहुत सारे Recipe बनते हैं और खाया जाता है। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है नोनी का साग और मड़ुआ की रोटी। तो चलिए आज मैं नोनी के साग और मड़ुआ की रोटी की Recipe आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि कैसे बनाया जाता है और पहले दादी नानी लोग, मम्मी लोग कैसे बनाती थी। तो देखिए ये नोनी का साग है और ये मार्केट में आज के दिन बहुत ही महँगा मिलता है, तीन सौ रुपये के जी मिला है। मैं ढाई सौ ग्राम लाई थी। तो इसमें मैं दो दिन बनाऊँगी, एक नहाए खाए के दिन आज मैं बना रही हूँ और एक पारण के दिन बनाऊँगी। जब चौबीस घंटे का उपवास मैं जब तोड़ूँगी ना तो बनाऊँगी। तो इसको अच्छे से वाश कर लीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा इसमें मिट्टी जैसे होते हैं और पत्ते सहित बन, डंटी सहित बनते हैं। ऐसा नहीं कि इसमें पत्ते निकाल के बनते हैं, इसमें पत्ते बहुत ही छोटे होते हैं, आप नहीं निकाल पाइएगा, बहुत मुश्किल है निकालना, इसलिए इसको अच्छे से धो लीजिएगा। और अब देखिए यहाँ पर मैं पूरे नोनी का साग नहीं बनाऊँगी, हाफ बनाऊँगी और हाफ में रख दूँगी दूसरे दिन बनाने के लिए, जब पारण होगा उस दिन बनाने के लिए। और ये बनाना बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है। तो आप लोग के घर में जितिया होता है या नहीं होता है, अगर होता है तो कमेंट कीजिएगा, नहीं होता है तो भी बताइएगा आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं और आप जितिया किए हैं कि नहीं किए हैं। ये हम लोग हर माँ आज के दिन बहुत ही खुशी-खुशी से व्रत करती है और बहुत कुछ पकवान बनाती है अपने बच्चे के लिए। तो देखिए यहाँ पर मैं एक प्याज ले ली हूँ और मिर्ची भी ले ली हूँ, और आप अपने तीखा के मुताबिक मिर्ची डाल लीजिएगा। मुझे थोड़ा सा स्पाइसी खाने का मन कर रहा था, तीखा खाने का मन कर, इसलिए मैं थोड़ा सा मिर्ची तीन डाल दी हूँ इसमें। अब चलिए यहाँ पर मैं देखिए इंडक्शन पर बना रही हूँ, तो इंडक्शन को ऑन कर दी हूँ, कढ़ाई भी रख ली हूँ और यहाँ पर मैं थोड़ा सा सरसों तेल डाल रही हूँ। इसमें इस पर्व में ऐसा नहीं है कि लहसुन प्याज नहीं खाना होता है, इस पर्व में लहसुन प्याज भी लोग खाते हैं, बहुत लोग तो मछली भी खाते हैं। इस पर्व में मछली का लोग बोलते हैं कि बहुत ही वो भी खास महत्व है, लेकिन हम लोग शुरू से नहीं खाए हैं मछली, इसलिए पर्व त्यौहार में क्या मछली खाएँ, इसलिए हम लोग मछली नहीं खाएँ, लेकिन लोग बहुत लोग खाते भी हैं मछली। तो यहाँ पर देखिए मैं प्याज को और मिर्ची को डालकर जब हल्का सुनहरा हो गया तो मैं यहाँ पर नोनी का साग डाल दी और उसमें नमक डाल दिए। नमक डालने के बाद तो पानी छोड़ने लगा, तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं पानी और डाल दे रही हूँ, आधा आधा कप, क्योंकि ये डंडी सहित है तो थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा। अगर केवल पत्ता रहता तो जल्दी पक जाता, तो ये डंडी सहित है तो थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा। और इस साग को ना बहुत ही फ़ायदे हैं, आप गूगल पर डाल कर देख सकते हैं इसके कितने फ़ायदे हैं। और देखिए यहाँ पक रहा था नोनी के साथ, तब तक मैं दूसरा Recipe की तैयारी कर रही हूँ। ये है चतपुतिया की झिंगी और पेक्ची, इसका भी बहुत इसमें खास महत्व है इस पर्व में। इसमें बहुत सारे Recipe बनते हैं। और ये मेरा देखिए बेटा कंप्लेन लेकर आ गया, दोनों भाई बहन झगड़ा कर रहे हैं उधर, तो मैं गुस्सा कर रही थी कि मुझे परेशान मत करो <laughs> मुझे बहुत सारा काम है, तो वो बार बार कंप्लेन लेकर आ रहा। देखिए यहाँ पर पानी सूख गया था और थोड़ा सा इसको ऐसे मैश करते हुए चम्मच से इसको पानी सुखा लीजिएगा और थोड़ा सा फ्राई कर लीजिएगा।
अब ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हो गया है नोनी का साग। तो, तो है ना बहुत ही इजी बनाना तो आप लोग भी बना के ऐसे खा सकते हैं। ऐसा नहीं कि जो Jitiya vart किया है वही बना के खा सकता है, आप लोग भी बना के खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो अब देखिए दूसरे Recipe आ गया है मड़ुआ की रोटी, जो कि हम लोग इसे बिहार में मड़ुआ बोलते हैं और अभी लोग इसे रागी का आटा बोलने लगे हैं। तो अब तो ये हर जगह मिलने लगा, पहले तो बहुत ही कम मिलता था, लेकिन अब ये हर जगह मार्केट में मिलने लगा है पैकेट में आने। तो ये रामदेव बाबा का मेरे पास आ, मैं बहुत पहले ही लाई थी, एक महीना पहले ही मैं लाई थी, तो मेरे पास पहले से ही था, तो मुझे आज के दिन खरीदना नहीं पड़ा। तो इसका रोटी बनाना ना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि रोटी ना टूट टूट जाता है। जैसे मकई की रोटी बनाने में थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है ना, वैसे ही इसका रोटी बनाने में थोड़ा सा दिक्कत आती है। लेकिन चलिए मैं आज बताती हूँ कि इसका रोटी बहुत ही ईजी तरीके से कैसे बना सकते हैं, बहुत ही ईजी तरीके से बन जाएगा। तो थोड़ा सा टिप्स और टिप्स फॉलो कीजिएगा ना, तो बहुत ही ईजी तरीके से बन जाएगा। देखिए यहाँ पर मड़ुआ के आटा मैं ले ली थी एक कप, जो रागी का आटा होता है वो ले ली थी एक कप, और उसमें एक आलू बॉयल किया हुआ मैश करके मैं डाल ली थी, क्योंकि इससे ना स्वाद भी और अच्छा आएगा, और थोड़ा सा उसमें नमक डाल ली थी। और यहाँ पर देखिए गर्म पानी, जब भी गूँथिएगा रागी का आटा तो गर्म पानी से ही गूँथिएगा, नहीं तो रोटी आपके और भी अच्छे नहीं बनेंगे, और ज़्यादा टूट जाएँगे। तो यहाँ पर मैं गर्म पानी से गूँथी थी। और यहाँ दूसरा Recipe मेरा बनकर तैयार हुआ था, तो इसका वीडियो अगले, इसका Recipe अगले वीडियो में आएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। अब देखिए मैं उतना आटा है मैं दो ही रोटी बनाऊँगी, क्योंकि ये रोटी ना थोड़ा सा मोटा बनता है। ज़्यादा जैसे रोड नॉर्मल रोटी बनाते हैं उस रोटी की तरह पतला बनाने का प्रयास कीजिएगा तो रोटी बनेगा नहीं। पहले तो मम्मी दादी लोग ना हाथ से थाप थाप करके थोड़ा सा मोटा करके बनाती थी, बहुत ज़्यादा ही मोटा बना देती थी, मुझे उतना मोटा पसंद नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर देखिए एक पन्नी ली हूँ, पन्नी पर ना रख के ऊपर से एक और पन्नी से ढक दी हूँ और तब बे-, बेलन से बेल रही हूँ। तो देखिए कितने ईजी तरीके से बेला गया है। अब इसको ऐसे उठाइएगा डायरेक्ट ना तो नहीं उठेगा, आप इसको पन्नी के सहित उठाइएगा और एक हाथ पर आप ऐसे गिरा लीजिएगा। देखिए कितने तरीके से ये रोटी बन गया। अगर आप यही बेलन पर चकला पर बनाते ना तो आपका रोटी ये उठता ही नहीं, टूट जाता। तो ये पन्नी पे बनाने का आइडिया आप लोगों को कैसा लगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और Jitiya vrat के लिए तो एक लाइक तो बनता ही है। देखिए मेरा दूसरा रोटी यहाँ बन के तैयार हो गया था, और ये बहुत थोड़ा सा स्लो पकता है, ज़्यादा गैस को हाई करके नहीं पकाइएगा, नहीं तो अंदर से पकेगा नहीं और ऊपर से बस जल जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसको आ, मतलब लो गैस पर इसको अच्छे से इसको पकाइएगा, घुमा घुमा कर, चाप चाप कर। तो यहाँ पर देखिए मैं ऊपर अब ये मतलब हाफ कुक हो गया था, पक गया था, तो अब यहाँ पर मैं घी लगा दे रही हूँ। और घी लगाने के बाद देखिए इस रोटी में कितना शाइनिंग आ रहा है, जैसे लग रहा है कि ये कितना <laughs> चमक रहा है। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, टेस्टी के साथ ये बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि अब लोग देख, आप लोग देखिएगा वीडियो में, या आजकल बहुत रील्स आ रहे हैं, वीडियो आ रहे हैं, रागी के डोसा, रागी के इडली, बहुत ही लोग डाइट में इसे शामिल करने लगे हैं। तो अब मैं देखिए यहाँ पर पुआ बना रही हूँ, और ये पुआ आज के दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, तो इसकी Recipe अगले वीडियो में जाएगी, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। देख रहे हैं मेरा पुआ कितना अच्छा बन के तैयार हो रहा है। तो मैं पुआ कैसे बनाती हूँ आप लोग अगले वीडियो में जरूर देखिएगा कि मैं पुआ कैसे बनाती हूँ। देखिए मैं यहाँ पर सारा Recipe बन के तैयार हो गए थे।
आलू पनीर की सब्ज़ी, नन्नी के साग और सतपुतिया की सब्ज़ी और अरबी की सब्ज़ी, पुआ, मड़ुआ की रोटी। तो बहुत सारे Recipe यहाँ पर बनते हैं, जो कि सारे बन के मेरा तैयार हो गए थे। तो वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और देखिए यहाँ पर मैं सर्व कर ली थी और मैं खाने के लिए तैयार हो गई थी, क्योंकि मैं बहुत देरी से बना रही थी, तीन घंटे मुझे बनाने में लग गए थे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।